पॉटी ट्रेनिंग कराना बहुत जरूरी है अपने डॉक को अभी जोई को आएवे हमार पास ज्यादा ज्यादा दस दिन हुए पर लीश और कॉलर की ट्रेनिंग को हमें दे दी हो अभी एमने क्या किया है दुबार के 30 बजए हमने अभी इसको खाना कहला है उसके पेट भर के पानी पिलवाए और में इसको एक वॉक पिरया के अंदर ताकि किसी के पीसिस या किसी का त्वल्यट या गंदकी इसके मूँपे ना लगे क्योंकि इंफेक्शन हो सकता है अभी वेक्सिनेशन पूरी नहीं हुई है तो यही पॉटी ट्रेनिंग का सबसे अच्छा तरीका है जब यह अपने छोटे पपी को पॉटी ट्रेन का ना चाहते हैं खाना खेलने के बाद आपको आदा गंटा देना परेगा फूर फ्यू मुंस ठीक है और उसको एप्रिशेट कीज झाल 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 झाल